नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
तीन राज्यों में बीजेपी की जीत पर झारखंड में जश्न। तीन राज्यों में बीजेपी की प्रचंड जीत पर रांची भाजपा ऑफिस में जश्न का माहौल है। बीजेपी नेता और कार्यकर्ता अबीर, गुलाल और पटाखे छोड़कर एक साथ होली दिवाली मनाई। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में बीजेपी को धमाकेदार जीत मिली है। झारखंड के पूर्व सीएम और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने जीत के लिए पीएम नरेंद्र मोदी, केंद्रीय नेतृत्व व तीनों राज्यों की जनता के प्रति आभार जताया। रांची के विधायक सीपी सिंह ने इस जीत को 2024 का ट्रेलर बताया है। बता दें, झारखंड के पूर्व सीएम और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि इस जीत का श्रेय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय नेतृत्व व तीनों राज्यों की जनता को जाता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ की जनता ने पीएम मोदी की गारंटी पर भरोसा जताया है। वहीं रांची के विधायक सीपी सिन्हा ने कहा है कि तीन राज्यों में बीजेपी की जीत 2024 का ट्रेलर है। इस चुनाव परिणाम का असर दिखेगा। उन्होंने बीजेपी की जीत के लिए आभार प्रकट किया है। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 30 दिसंबर को भारत बंद। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 30 दिसंबर को बुलाए गए भारत बंद और चक्का जाम का खूंटी सरना धर्म समन्वय समिति ने समर्थन किया है। इसे लेकर रविवार को स्थानीय डाक बंगला में बैठक की गई। बैठक में पढ़ा राजा सोमा मुंडा ने कहा है कि सरना धर्म कोड भारत के लाखों प्रकृति पूजकों के अस्तित्व, पहचान, हिस्सेदारी का जीवन रेखा है। आज़ाद भारत में सरना धर्मावलंबियों को उनकी धार्मिक आज़ादी से वंचित करना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। पढ़ा राजा सोमा मुंडा ने कहा है कि उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना तक आदिवासियों के लिए अलग धर्म कोड का प्रावधान था, जिसे बाद में भारत सरकार ने हटा दिया है और वर्तमान केंद्र सरकार भी इस चिर परिचित मामले पर मौन है। वहीं 2011 की जनगणना में 50 लाख लोग सरना धर्म लिखने के बावजूद अन्य पर दर्ज करने के लिए मजबूर हैं। सरना धर्मावलंबियों को मौलिक अधिकार से वंचित करना असंवैधानिक है। सरना धर्म कोड के बगैर आदिवासियों को जबरन हिंदू, मुस्लिम, ईसाई आदि बनाना धार्मिक गुलामी को मजबूर करना है। राज्य भर की रसोईया और संयोजिका का महाजुटान। झारखंड प्रदेश रसोईया संघ रांची के बैनर तले रविवार को मोराबादी मैदान में राज्य के सभी जिलों में कार्यरत रसोईया और संयोजिका द्वारा एक भव्य समागम कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में राज्य भर से रसोईया और संयोजिकाएं भी शामिल हुई। कार्यक्रम को लेकर प्रदेश रसोईया संघ के पदाधिकारी अजीत प्रजापति ने बताया है कि प्रदेश में करीब अढ़ाई लाख रसोईया और संयोजिका काम कर रही हैं, लेकिन उन्हें न्यूनतम वेतन से भी कम वेतन दिया जा रहा है। उन्होंने बताया है कि पिछले 20 सालों से रसोईया महज उन्नीस सौ रुपये प्रति माह पर स्कूलों में खाना बनाती है। महाजुटान में पहुंचे रसोईया कर्मचारी संघ ने कहा है कि छियासठ रुपये प्रतिदिन वेतन में हमारे परिवार को खाना भी नहीं मिल पाता। ऐसे में एक महीने तक काम करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। राज्य सरकार हर बार आश्वासन तो देती है, लेकिन वेतन वृद्धि को लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठा रही है।
देश में एक ही गारंटी चलती है, मोदी गारंटी, बाबूलाल मरांडी। तीन राज्यों में जीत से बीजेपी नेता गदगद हैं। चुनाव परिणाम आने के बाद नेताओं की प्रतिक्रिया भी आने लगी है। Jharkhand बीजेपी के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि देश में एक ही गारंटी चलती है, सिर्फ मोदी की गारंटी। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव के परिणाम से Jharkhand बीजेपी के नेता गदगद हैं। Jharkhand बीजेपी के कार्यकर्ता में जश्न का माहौल है। जीत से उत्साहित बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि देश में एक ही गारंटी चलती है, वो है मोदी गारंटी। बाबूलाल मरांडी ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत देने के लिए जनता जनार्दन का हार्दिक आभार। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के विकास कार्यों, उनकी गारंटी और भ्रष्टाचार के विरुद्ध निर्णायक लड़ाई पर जनता ने अपनी मुहर लगा दी है। सहायक शिक्षकों का हल्ला बोल, 28 दिसंबर को सीएम आवास का घेराव। अल्पसंख्यक विद्यालय के तर्ज पर वेतनमान की मांग को लेकर सहायक अध्यापकों का 28 दिसंबर से अनिश्चितकालीन मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने का फैसला लिया गया है। राज्य में 20 साल से सरकारी विद्यालय में कार्यरत सहायक अध्यापकों को बिहार अथवा Jharkhand के अल्पसंख्यक विद्यालय के तर्ज पर वेतनमान की मांग को लेकर सहायक अध्यापकों का 28 दिसंबर से अनिश्चितकालीन मुख्यमंत्री आवास का घेराव एवं अन्य आंदोलन करने का फैसला किया गया है। वादा पूरा करो हेमंत सरकार, सहायक अध्यापक आपके द्वार संगठनिक कार्यक्रम के तहत Jharkhand सरकार के चार साल पूरा होने के उपलक्ष्य में यह करने का फैसला किया गया है। 16-17 दिसंबर को आर्थिक नाकेबंदी, राज्य की सभी सीमाएँ की जाएँगी सील। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा आर्थिक नाकेबंदी की तैयारी जोर शोर से कर रहा है। मोर्चा के लोगों का कहना है कि यह बंदी ऐतिहासिक होगी, जबकि आवश्यक सेवाओं को इससे अलग रखा गया है। बता दें, राज्य में 16 और 17 दिसंबर को आर्थिक नाकेबंदी की जाएगी। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने इसका आह्वान किया है। मोर्चा का कहना है कि यह नाकेबंदी ऐतिहासिक होगी, राज्य की सीमाएँ सील रहेंगी। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के संस्थापक और प्रधान सचिव पुष्कर महतो ने कहा है कि 16 एवं 17 दिसंबर को आहूत आर्थिक नाकेबंदी ऐतिहासिक होगी। इस आर्थिक नाकेबंदी के दौरान सभी प्रकार के मालवाहक वाहन रोके जाएँगे। सभी Jharkhand आंदोलनकारियों एवं Jharkhand को समृद्धशाली और बेहतर बनाने वाले सभी प्रकार की शक्तियां से अपील है कि इस आर्थिक नाकेबंदी को सफल बनाएँगे और अपने राजकीय मान सम्मान एवं पहचान को स्थापित करेंगे। Jharkhand में पुलिस बहाली की प्रक्रिया शुरू, तेरह हजार जवानों की बहाली। Jharkhand पुलिस में बहाली की प्रक्रिया शुरू हो रही है। इसके लिए ट्रांसपेरेंट रिक्रूटमेंट प्रोसेस टीआरपी के लिए एजेंसी को लाया जा रहा है। इस एजेंसी को लाने के लिए टेंडर जारी किया गया है। एजेंसी को टेंडर फॉर्म 8 दिसंबर तक भरना है। उसी दिन उसकी घोषणा कर दी जाएगी कि बहाली प्रक्रिया में फॉर्म से लेकर एडमिट कार्ड जारी होने तक और डेटाबेस तैयार कौन करेगा। सूत्रों के अनुसार करीब तेरह हजार जवानों की बहाली Jharkhand में होने वाली है। इसके लिए सरकार की तरफ से प्रोसेस शुरू किया जाएगा।
एजेंसी को तीन साल के लिए काम दिया जाएगा। ट्रांसपेरेंट रिक्रूटमेंट प्रोसेस टीआरपी के टेंडर के लिए जारी सूचना के बाद से उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही बहाली के लिए फॉर्म भरने की भी सूचना भी जारी कर दी जाएगी। एजेंसी को तीन साल के लिए ज़िम्मेदारी दी जाएगी। इसके लिए पुलिस प्रोविज़न आईजी की तरफ़ से टेंडर की सूचना जारी की गई है। सीएम हेमंत 5 दिसंबर को कोडरमा में ढिबरा मजदूर से मिलेंगे। आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के तहत आयोजित कार्यक्रम में हिस्सा लेने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 5 दिसंबर को कोडरमा जाएँगे। गौरतलब है कि जनवरी माह में आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के दूसरे चरण के दौरान सीएम ने कोडरमा ज़िले से ढिबरा के लिए वैध व्यापार की शुरुआत की थी, पर यह काम आज तक शुरू नहीं हो सका। ढिबरा मजदूरों की जिला स्तरीय सहकारी समिति औद्योगिक स्वावलंबी कोऑपरेटिव सोसाइटी के अध्यक्ष अशोक वर्मा ने कहा है कि मजदूर इस बार भी सीएम से मिलेंगे। उन्होंने कहा है कि अबरख क्षेत्र कोडरमा ज़िले के लाखों ढिबरा मजदूरों और उद्यमियों के मन में यही प्रश्न है कि क्या मुख्यमंत्री इस दौरे में अबरख उद्योग को पुनर्जीवित करने के लिए अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को धरातल पर उतारने की सौगात दे पाएँगे। विधानसभा चुनाव के नतीजों के बीच चतरा के लोगों ने किया आंदोलन। एक तरफ़ देश के चार राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव के परिणामों को देखा जा रहा है, वहीं दूसरी ओर झारखंड के एक गाँव में रहने वाले लोगों ने अभी से साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में वोट नहीं देने का घोषणा कर दिया है। इस गाँव के लोगों का कहना है कि अगर हम मूलभूत सुविधाओं से वंचित रहेंगे तो हम राजनीतिक दलों को भी मतदान नहीं देंगे। दरअसल चतरा ज़िले के लावालौंग प्रखंड का हेडुम गाँव, जो कभी नक्सलियों का जाफना कहलाता था, आज भी सड़क, बिजली, शिक्षा और चिकित्सा सुविधाओं से बहुत दूर है। ग्रामीणों ने मूलभूत सुविधाओं को बहाल करने की मांग करते हुए विधायक, सांसद और अन्य जनप्रतिनिधियों के वादे खिलाफी से तंग आकर आंदोलन शुरू कर दिया है। तीन राज्यों में खिला कमल, झारखंड की राजनीति में खलबली। तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव में भाजपा की जीत से झारखंड की राजनीति में खलबली मच गई है। एक तरफ़ जहाँ भाजपा कार्यालय में जश्न मनाया गया, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस और झामुमो कार्यालय में सन्नाटा पसरा रहा। बता दें, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के चुनावी नतीजों ने झारखंड की राजनीति में हलचल पैदा कर दी है। परिणाम ने कांग्रेस की उम्मीद पर पानी फेर दिया है। दिन भर कांग्रेस ऑफ़िस में सन्नाटा पसरा रहा। कांग्रेस के ज़्यादातर युवा नेता इस बात को लेकर चर्चा करते रहे कि पार्टी आखिर कब तक बुज़ुर्गों के भरोसे चलेगी। कांग्रेस नेता इस बात को नहीं पचा पा रहे कि छत्तीसगढ़ का परिणाम आखिर कैसे पलट गया। झामुमो कार्यालय में भी किसी तरह की गतिविधि नज़र नहीं आई है।
सरस्वती नामक बाघिन की मौत, किडनी में इन्फेक्शन की थी शिकायत। भगवान बिरसा मुंडा जैविक उद्यान रांची में दुखद घटना हुई है। किडनी की बीमारी से सरस्वती नामक बाघिन की मौत हो गई है। बता दें, बाघिन अगले दो माह में छह बरस पूरा करने वाली थी, लेकिन उसके पहले ही चल बसी। बाघिन की मौत से चिड़ियाघर के कर्मियों में मायूसी छाई है। राजधानी रांची के ओरमांझी चिड़ियाघर में सरस्वती नाम की एक बाघिन की रविवार को मौत हो गई। इसकी पुष्टि ओरमांझी चिड़ियाघर के चिकित्सक ओम प्रकाश साहू ने की है। उन्होंने बताया कि पिछले दो से तीन दिनों से बाघिन बीमार चल रही थी। देवघर में साइबर फ्रॉड पर पुलिस का शिकंजा। देवघर में साइबर आरोपितों के खिलाफ पुलिस लगातार अभियान चला रही है। इस अभियान के तहत हर दिन साइबर आरोपितों को गिरफ्त कर जेल भेजा जा रहा है। इस बीच पुलिस को प्रतिबिंब ऐप की काफ़ी मदद मिल रही है। इस अभियान के तहत साइबर थाना की पुलिस ने एक दर्जन साइबर आरोपितों को रविवार को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पकड़े गए आरोपितों के पास से 25 मोबाइल फोन, उनचालीस सिम कार्ड, 8 एटीएम और दो पासबुक भी बरामद किया गया है। चतरा से दो नक्सली गिरफ्तार। चतरा में इटखोरी थाना की पुलिस ने कई नक्सली कांडों के वांछित नक्सली ग्राम सरहेता के मुकेश राणा तथा ग्राम देवरिया के भोला सिंह को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। दोनों नक्सलियों के पास से पुलिस ने एक लोडेड देसी कट्टा तथा गोलियां भी जब्त की है। दोनों गिरफ्तार नक्सलियों की चतरा, हजारीबाग व गिरिडीह जिले के विभिन्न थाना क्षेत्र की पुलिस को नक्सली कांड करने के मामले में तलाश थी। दोनों नक्सलियों की गिरफ्तारी की सूचना देते हुए पुलिस उपाधीक्षक मुख्यालय केदारनाथ राम ने बताया कि पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन को यह गुप्त सूचना प्राप्त हुई थी कि प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीएसपीसी के उग्रवादी बड़ी वारदात को अंजाम देने के लिए इटखोरी थाना क्षेत्र के ग्राम सरहिता के समीप सतौनी जंगल में इकट्ठा हुए हैं। गिरिडीह में बयालीस हाथियों के झुंड ने मचाया उत्पात। बयालीस जंगली हाथियों का झुंड बिरनी की कपिलो पंचायत अंतर्गत रजमनिया जंगल में तीन दिनों से डेरा जमाए हुए हैं। शनिवार शाम को जंगल से निकलकर यह झुंड रविवार की सुबह तक रजमनिया के करीब 20 से 25 एकड़ जमीन पर लगे धान व आलू की फसल को रौंद कर नष्ट कर दिया। हाथियों के इस उत्पात से दर्जन भर से अधिक किसान प्रभावित हुए हैं। ग्रामीणों ने बताया है कि हाथियों के झुंड ने शुक्रवार से रजमनिया जंगल में डेरा डाला हुआ है। शाम होते ही जंगल से बाहर निकल यह झुंड खेतों में लगी फसलों को रौंद दे रहा है। हाथियों के झुंड ने बीते गुरुवार 30 नवंबर की अहले सुबह बिरनी के बेहरा बांध जंगल में प्रवेश किया है। सीएम हेमंत आज गिरिडीह में करोड़ों की संपत्ति का करेंगे वितरण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को गिरिडीह आ रहे हैं। वह गिरिडीह के झंडा मैदान में आयोजित सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में भाग लेंगे। यहां पर वे लाभुकों के बीच करोड़ों की परिसंपत्तियों का वितरण करेंगे। जिला प्रशासन ने कार्यक्रम को लेकर व्यापक तैयारी की है।
वहीं गिरिडीह कॉलेज के परीक्षा भवन में आयोजित संवाद कार्यक्रम को लेकर भी झामुमो की ओर से व्यापक स्तर पर तैयारी की गई है। झामुमो जिला अध्यक्ष संजय सिंह ने बताया है कि मुख्यमंत्री दोपहर एक बजे बेड़ो हवाई अड्डा पहुंचेंगे। यहां से वह सीधे झंडा मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में भाग लेंगे। गैंगस्टर अमन सिंह की धनबाद जेल में हत्या। Jharkhand के गैंगस्टर अमन सिंह की धनबाद मंडल कारा जेल में हत्या कर दी गई है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। इधर इस हत्याकांड से जेल की सुरक्षा व्यवस्था पर भी सवाल खड़े हो गए हैं। बताया जा रहा है कि जेल में ऐसी वारदात की ये पहली घटना है। अमन सिंह नीरज सिंह हत्याकांड का आरोपी था। इस कांड के बाद जेल के अधिकारी भी संदेह के घेरे में आ गए हैं। आपको बता दें कि धनबाद मंडल कारा में पिछले दिनों सुरक्षा व्यवस्था को लेकर उपायुक्त ने छापेमारी की थी। हालांकि इस दौरान कुछ खास बरामदगी नहीं हो सका था। धन्यवाद। Jharkhand पुलिस में तेरह हजार जवानों की बहाली की प्रक्रिया शुरू के लिए टेंडर जारी कर दिया गया है। इसके बारे में विस्तृत जानकारी के लिए आप हमारे Jharkhandi news dot in website, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उससे पूरी जानकारी ले सकते हैं। यह लिंक आठ बजे से उपलब्ध कराया जाएगा। धन्यवाद।